सो फाइनली टाटा ने अपनी नई ईवी tata Punch को लॉन्च कर दिया है। बहुत सारे लोग इसका वेट कर रहे थे और उनका वेट अभी पूरा हो गया है। एक माइक्रो एसयूवी होने के बावजूद भी tata Punch अपने सेगमेंट की कारों में काफ़ी ज़्यादा दमखम रखती है। और इसी बीच बहुत सारे पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स भी है, लेकिन बात नेगेटिव पॉइंट से शुरू करूँगा। सबसे पहले बात की जाए tata Punch EV में तो यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील नहीं देखने को मिलता। जी हाँ मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूँ। आपको tata Punch की बेसिक मॉडल हो या फिर टॉप एंड का वेरियंट हो, दोनों में आपको स्पेयर व्हील बिल्कुल नहीं मिलता और उसकी जगह पे आपको मिलता है एक पंचर बनाने का किट कि अगर आपकी गाड़ी पंचर हो जाए तो आप बीच रास्ते में उसको बना सकते हो। जब आप किसी ऐसी मुसीबत में फंस जाते हो जहाँ पर टायर के साथ में हादसा हो जाए और वहाँ पर आपको स्पेयर व्हील की ज़रूरत पड़ती ही है। इस बीच में अगर ये स्पेयर व्हील नहीं देना, ये बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट हो सकता है tata Punch की ईवी के लिए। दूसरा सबसे बड़ा इसमें इंपैक्ट होता है कि इसकी जो प्राइसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। ग्यारह लाख से शुरू की गई है, जो पंद्रह लाख तक जाती है, वो भी एक्स शोरूम। और इसमें दूसरा ड्रॉबैक ये है, सनरूफ चाहिए तो आपको पचास हज़ार एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे और अगर आपको फास्ट चार्जिंग भी चाहिए तो आपको पचास हज़ार उसको भी एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। मतलब tata Punch EV मोटा मोटी आप साढ़े पंद्रह लाख तक जा सकती है। और तीसरा सबसे बड़ा और मेजर कारण भी ये है कि टाटा की आफ्टर सेल सर्विस काफ़ी ज़्यादा खराब है। रिकॉर्ड भी हम लोगों ने बहुत बार देखा होगा, लेकिन टाटा इसको बेहतर कर रहा है, लेकिन ये नेगेटिव पॉइंट अपने अपने एरिया के लिए अलग अलग हो सकता है। बात करते हैं इसके ढेरों पॉजिटिव पॉइंट के बारे में तो बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट्स है। जैसे कि बात करते हैं रेंज की तो काफ़ी ज़्यादा हाई रेंज मिलती है। इसमें दो बैटरी पैक आता है, जिसमें 25 किलो वाट जिसमें 315 किलोमीटर की रेंज मिलती है, और दूसरा आता है 35 किलो वाट जिसमें 421 किलोमीटर की रेंज मिलती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक डिसेंट है एक माइक्रो एसयूवी सेगमेंट की गाड़ी के लिए। पावर की बात की जाए तो सेम दो ऑप्शन मिलते हैं 25 किलोवाट की बैटरी पर 82 हॉर्स पावर और 114 एनएम टॉर्क ये प्रोड्यूस करता है। और दूसरे की बात की जाए 35 किलोवाट की तो 120 हॉर्स पावर और 190 एनएम टॉर्क प्रोड्यूस करती है ये कार। मतलब आप अगर 11-12 लाख की गाड़ी देखते हो तो वहाँ पे आपको 25 किलोवाट की बैटरी मिल जाती है और वही अगर बात की जाए हाई एंड जाते हो साढ़े चौदह लाख तक तो आपको 35 किलोवाट के साथ साथ में हाई रेंज और हाई पावर भी मिलता है। अब इसके और एडिशनल features ये है कि इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा मिलता है, इसमें आपको फ्रंट साइड वेंटिलेटेड सीट मिलती है, सनरूफ का ऑप्शन मिलता है, अगर आप पचास हज़ार एक्स्ट्रा दोगे तो आपको वो ऑप्शन अवेलेबल है। और बात की जाए टाटा की सेफ्टी की तो वो तो काफ़ी ज़्यादा सही है, क्योंकि टाटा की गाड़ियों में सेफ्टी features काफ़ी ज़्यादा होते हैं, भले वो छोटी गाड़ी हो लेकिन वो कंपेरिजन सेफ्टी के मामले में बड़ी बड़ी गाड़ियों को टक्कर देती है।